आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे gadgets के बारे में जो कि साइज में तो बेहद छोटे रहेंगे, एक कीरिंग के साइज के, लेकिन कहीं ना कहीं उनके यूजेस बड़े ही कमाल के रहेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की इस गैजेट के साथ। Number ten, everyday blade. Blades और नाइफ आपने काफ़ी सारी देखी होंगी जिनका इस्तेमाल अलग अलग जगहों पर किया जाता है, लेकिन दोस्तों अगर आप ज़्यादातर नाइफ्स को देखेंगे तो वो साइज़ में काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती हैं, जिन्हें कि कैरी करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, यानी कि डेली यूज़ के हिसाब से आप उन्हें हमेशा अपने साथ लेकर कैरी नहीं कर सकते। तो दोस्तों इसके लिए अगर आप चाहें तो ट्राई करके देख सकते हैं इस तरीके की ब्लेड को, जो कि एक ऐसी शार्प पेंसिल नाइफ होती है जिसका इस्तेमाल नॉर्मल तो आप एक कीरिंग के तौर पर कर पाएंगे, लेकिन जब जरूरत पड़ेगी तो हमेशा वो आपके लिए तैयार रहेगी एक नाइफ के रूप में। तो दोस्तों इस तरीके का गैजेट साइज में तो बेहद छोटा होता ही है, लेकिन आप हमेशा इसे अपने साथ लेकर कैरी कर सकते हैं। दोस्तों अक्सर ऐसा देखा जाता है कि अगर आपको कोई प्रोडक्ट अनबॉक्स करना हो तो फिर जल्दी जल्दी में आपको ऐसी नाइफ्स या कैंची वगैरह नहीं मिलती, तो वहां पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके के छोटे से ब्लेड को, जो कि कहीं ना कहीं किसी चीज की अनबॉक्सिंग करने के लिए काफी कमाल का रहेगा। Number nine, YEECHAN photography lens. दोस्तों अगर आप फोटोग्राफी में दिलचस्पी रखते हैं तो ये गैजेट आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगने वाला है। दोस्तों नॉर्मली तो फोटोग्राफी के लिए बड़े बड़े डी एस एल आर्स का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आजकल की तारीख में सबसे ईजी गैजेट अगर फोटोग्राफी के मामले में कोई है तो वो दोस्तों आपका मोबाइल फोन ही रहता है। तो अगर आप अपने मोबाइल फोन से फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी जैसा कुछ सोच रहे हैं तो इस तरीके का गैजेट आपके लिए काफ़ी कमाल का रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके का ऐसा लेंस होता है जिसे कि आप अपने मोबाइल फोन के आगे की तरफ लगा सकते हैं एक एक्सटर्नल लेंस के तौर पर, जिससे कि क्वालिटी आपको काफी इंप्रूव होती हुई दिखाई देगी। साथ ही दोस्तों इसे आप अपने जरूरत के हिसाब से जूम भी कर सकते हैं, जिसके सारे ऑप्शन आपको इसके ऑफिशियल ऐप के अंदर देखने को मिल जाएंगे, जहां से इसकी फोटो को एडिट वगैरह भी किया जा सकता है और अलग अलग मोड्स पर ट्राई करके इसे फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी की जा सकेगी। तो दोस्तों मोबाइल फोन की फोटोग्राफी को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए इस तरीके का गैजेट वाकई काफी कमाल का रहता है, जिसके लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता है। Number eight, Native Union clean screen spray. दोस्तों अब मैं आपको एक ऐसा गैजेट दिखाने वाला हूं जिसकी ज़रूरत आपको कभी ना कभी तो फील हुई ही होगी। जी हां दोस्तों, अगर आप gadgets का इस्तेमाल करते हैं तो कभी कभी आपने फील किया होगा कि उसकी डिस्प्ले गंदी हो जाती है, जिसे कि साफ करने के लिए अगर आप किसी नॉर्मल फैब्रिक का इस्तेमाल करते हैं तो और भी ज़्यादा स्क्रैचेस वगैरह आ जाते हैं। तो इसके लिए अगर आप चाहें तो ट्राई करके देख सकते हैं इस तरीके की स्प्रे को, जो कि खासतौर पर आपके gadgets की डिस्प्ले को साफ करने के लिए बनाया गया है। ये एक तरीके का छोटा सा पॉकेट साइज स्प्रे होता है जो कि एक कवर के अंदर रहता है। नॉर्मली आपको किसी भी गैजेट की डिस्प्ले को साफ करना हो तो हल्का सा स्प्रे करिए और इसका जो बाहरी कवर रहता है वो काफी ज्यादा सॉफ्ट फैब्रिक का बनाया गया है, जिससे कि आपके gadgets की डिस्प्ले बड़ी ही इजीली साफ हो जाती है। तो काफी यूजफुल सा रहेगा। ये एक ऐसी क्लीनिंग किट हो जाती है जिससे कि बड़ी आसानी से साफ किया जा सकता है किसी भी तरीके के gadgets को। Number seven, air bolt. दोस्तों बात अगर किसी लॉक यानी कि ताले की हो रही हो तो बहुत सारे आपने ताले देखे होंगे और इस्तेमाल भी किए होंगे, लेकिन ज़्यादातर जो ताले होते हैं वो किसी ना किसी चाबी से खुलते हैं या फिर उसमें आप पासवर्ड डाल के कोई कॉम्बिनेशन बनाते हैं। तो दोस्तों ऐसा करने में कहीं ना कहीं टाइम तो लगता ही है और कहीं ना कहीं वो उतने रिलायबल भी नहीं होते। इसके लिए अगर आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके के ट्रैवल लॉक को, जो कि एक ऐसा Keyless combination less travel lock होता है, जिसे कि आप बड़ी ही आसानी से अनलॉक कर पाएंगे अपने मोबाइल फोन की मदद से। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको एक ऑफिशियल ऐप का सपोर्ट दे रखा होता है जिसकी मदद से इसे अनलॉक किया जा सकता है और इसका इस्तेमाल आप किसी भी चीज़ को सिक्योर करने के लिए कर सकते हैं, जैसे कि आपकी साइकिल में आपको ताला लगाना हो तब भी वहां पर ये आपके काम आएगा। तो काफी कमाल के ऑप्शंस यहाँ पर आपको इस छोटे से लॉक में देखने को मिल जाते हैं, जिसे कि आप जी पी एस से ट्रैक भी कर सकेंगे। यानी कि अगर आपकी कोई चीज मिस हो जाती है जिस पर आपने ये ताला लगा रखा है तो आप उसे ईजिली जी पी एस से ट्रैक भी कर पाएंगे। तो इस तरीके के कमाल के फीचर्स आपको इस छोटे से ताले में देखने को मिल जाते हैं, जो कि मेरे को भी पर्सनली काफी पसंद आया है। Number six, D J I pocket two. दोस्तों अगर आप एक ऐसे कैमरे की तलाश में हो जिसका इस्तेमाल आप एक व्लॉगिंग कैमरा और साथ ही एक एक्शन कैमरा के तौर पर कर पाएं, तो मुझे लगता है कि D J I pocket two से बेहतर आपके लिए कोई ऑप्शन हो ही नहीं सकता। इसके पीछे वजह ये होती है कि यहाँ पर आपको फाइनेस्ट क्वालिटी की वीडियो को रिकॉर्ड करने के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। इसमें चौंसठ मेगापिक्सल का सेंसर होता है, जिसे कि आप फोर के वीडियो साठ एफ पी एस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको एट एक्स स्लो मोशंस के भी ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जो कि इसे और भी ज्यादा खास बनाते हैं। इस कैमरे में आपको मोटराइज्ड स्टेबलाइजेशन देखने को मिल जाता है, जो कि इसकी क्वालिटी को और भी स्टेबल बनाएगा और आप हॉलीवुड क्वालिटी की स्मूथनेस इसकी फुटेज में देख पाएंगे। साथ ही दोस्तों इसमें आपको एक्टिव ट्रैकिंग के ऑप्शंस भी देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि ये आपको फॉलो कर सकता है, जिससे कि इसका इस्तेमाल एक व्लॉगिंग कैमरा के तौर पर भी किया जा सकेगा। इसमें प्रीव्यू के लिए एक छोटी सी डिस्प्ले दे रखी होती है, जिससे कि इसे कंट्रोल किया जा सकता है और साथ ही स्टीरियो साउंड रिकॉर्डिंग के ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जो कि इसे रिकॉर्डेड ऑडियो क्वालिटी को भी और नेक्स्ट लेवल पर ले जाता है। यानी कि इस तरीके का कैमरा आपको वो सारे फीचर्स अवेलेबल कराता है जो कि एक व्लॉगिंग कैमरा और एक एक्शन कैमरा को परफेक्ट बनाते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेंगे। Number five, pocket Sprite. बचपन में हम सभी लोगों ने काफ़ी सारे वीडियो गेम्स वगैरह खेले होंगे, जो कि एक छोटी सी डिस्प्ले की वीडियो गेम डिवाइस में खेले जाते थे। लेकिन आज की तारीख में अगर गेम्स की बात करें जाए तो बड़े बड़े कंप्यूटर्स और मोबाइल फोन, टैबलेट जैसे गैजेट आ गए हैं जिनमें कि हम लोग गेम्स को एंजॉय करते हैं। लेकिन वो जो छोटी सी डिस्प्ले वाला वीडियो गेम होता था उसकी कुछ बात ही अलग थी। तो अगर आप भी कुछ ऐसा ही इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इस छोटे से गैजेट को ट्राई करके देख सकते हैं, जो कि एक ऐसी वीडियो गेम की ओपन सोर्स डिवाइस है जिसमें कि आप काफी तरीके के गेम्स अपलोड करके खेल सकते हैं। ये डिवाइस आपको पुराने समय की तो याद दिलाएगी ही, क्योंकि यहाँ पर बटन्स और इसकी डिस्प्ले वगैरह कुछ कुछ वैसी ही होती है, लेकिन इसका साइज और भी काफी ज्यादा छोटा रहेगा, जिसे कि आप चार्ज करके इस्तेमाल कर पाएंगे। ये एक ऐसी डिवाइस है जो कि आपकी कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हो जाएगी, जिसके बाद इसमें आप काफी तरीके की गेम्स अपलोड करके एंजॉय कर सकेंगे। तो दोस्तों अगर आप एक ऐसा छोटा सा गैजेट चाहते हैं जो कि आपको वीडियो गेम का मजा दे और साथ ही साथ उसका साइज भी एक कीरिंग के साइज का हो, तो ये गैजेट कुछ ऐसा ही होता है जो कि आपकी पुरानी यादों को भी ताज़ा कर देगा।
Number four, survival credit card tool. दोस्तों अगर आप किसी एडवेंचरस ट्रिप पर जाते हैं या फिर कैंपिंग वगैरह करते हैं तो आपको काफ़ी सारे छोटे छोटे टूल्स की ज़रूरत होती है, जैसे कि नाइफ हो गई या फिर कुल्हाड़ी वगैरह हो गया। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं किसी भी एडवेंचरस ट्रिप पर। तो दोस्तों इतनी सारी चीज़ों को आप अपने साथ लेकर अगर चलेंगे तो कहीं ना कहीं बैग बहुत ज़्यादा भारी हो जाएगा और हो सकता है टूल्स फिर भी कम पड़ जाएँ। तो दोस्तों इसके लिए अगर आप चाहें तो इस्तेमाल करके देख सकते हैं इस तरीके के मल्टी टूल गैजेट को। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे यहाँ पर इसके साइज की। इसका साइज देखा जाए तो ये एक क्रेडिट कार्ड के साइज का होता है, जिसे कि आप अपनी पॉकेट में रखकर इजीली ले जा सकते हैं। लेकिन इसमें जो टूल्स आपको देखने को मिलने वाले हैं वो काफी नेक्स्ट लेवल रहेंगे। जैसे कि इसका इस्तेमाल आप एक छोटी सी नाइफ, एक छोटे से रूलर और कटर के रूप में भी कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्टेंस रूलर के भी ऑप्शन दे रखे होते हैं, जिससे कि दूर खड़ी चीज की भी लंबाई आप नाप सकेंगे। वहीं अगर आपको एक कुल्हाड़ी की जरूरत पड़ जाए तो वहां पर भी ये आपके लिए काम आएगा, क्योंकि इसके साथ अगर आप किसी लकड़ी के हैंडल को अटैच करके बांध देते हैं तो ये आपके लिए एक परफेक्ट कुल्हाड़ी की तरह भी काम करेगा। यानी कि छोटे छोटे देखे जाए तो बहुत सारे इसमें टूल्स रहेंगे, जैसे कि bottle opener, can opener, screwdriver वगैरह, जो कि इस छोटे से क्रेडिट कार्ड के साइज के गैजेट में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आपको पसंद आया हो ये गैजेट तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों इसे एक लाइक तो दे ही दीजिएगा। Number third, S D S pro. अगर आपको कहीं पर होल करना है तो ज़्यादातर वहां पर इस्तेमाल किया जाता है बड़ी बड़ी ड्रिल मशीन्स को, जहां पर आप अपनी मनपसंद बिट को लगाकर कहीं भी ड्रिल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम एक ऐसी चीज़ की बात करें जहां पर बहुत छोटा सा आपको छेद करना हो तो कहीं ना कहीं वो बड़ी बड़ी मशीन आपके काम नहीं आती। वहां पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं मार्कर के साइज की इस तरीके की छोटी सी ड्रिल मशीन को, जो कि साइज में बेहद छोटी रहेगी, जिसका इस्तेमाल आप छोटी छोटी चीज़ों में ड्रिल करने के लिए कर सकते हैं। इस छोटी सी ड्रिल में आपको एक डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है, जिससे कि आप बैटरी डिटेल्स और ड्रिल स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं। साथ ही इसमें बिट्स को चेंज करना बड़ा आसान रहेगा और इसके साथ किट्स में आपको अलग अलग साइजेस की बहुत सारी बिट्स भी देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों इस तरीके की छोटे से गैजेट को खासतौर पर बनाया गया है छोटी छोटी जगह पर ड्रिल करने के लिए, जहां पर आपको बहुत छोटा सा होल चाहिए हो। Number second, care go personal alarm. दोस्तों अब मैं आपको एक ऐसा गैजेट दिखाने वाला हूं जो कि एक तरीके का लाइफ सेविंग टूल भी होता है, क्योंकि ये होती है एक तरीके की ऐसी एक्टिव ट्रैकिंग डिवाइस जिसे कि किसी को भी ट्रैक किया जा सकता है जरूरत पड़ने पर। यानी कि अगर आप किसी इमरजेंसी सिचुएशन में फंस गए हो तो बस इसे ऑन करिए, जिसके बाद ये आपकी लोकेशन लगातार रिलीज करता रहेगा, जिससे कि आपके लव्ड वन इसे आसानी से ट्रैक करते रहेंगे। साथ ही दोस्तों किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन पर आप एस ओ एस को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें कि इसे पुल करके थोड़ी देर तक होल्ड करना है, जिसके बाद ये इमरजेंसी अलर्ट ड्रॉप करता है, जो कि कहीं ना कहीं आपकी सेफ्टी को लेकर सामने वाले को अवेयर कर देगा। तो इस तरीके से आप किसी की ट्रैकिंग तो कर ही सकते हैं और साथ ही इमरजेंसी की स्थिति में आप अपने चाहने वालों या फिर घर वालों को अलर्ट कर सकते हैं। Number one, look stand.
दोस्तों अब मैं आपको एक ऐसा गैजेट दिखाने वाला हूं, अगर आप एक मोबाइल फ़ोन यूज़र हैं तो आपने इसकी ज़रूरत कभी ना कभी तो फील करी ही होगी। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पर मूवी वगैरह एंजॉय कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको मोबाइल फ़ोन स्टैंड की ज़रूरत पड़ती है जिसमें कि आप अपने फ़ोन को टिका कर यूज़ कर सकें। लेकिन हर जगह आपके लिए फ़ोन स्टैंड अवेलेबल नहीं होते, वहाँ पर काम आएगा आपके लिए ये गैजेट, जो कि एक ऐसे टेलीस्कोपिक स्टैंड के साथ आता है जिसे कि आप हमेशा अपने मोबाइल फ़ोन के बैक पर अटैच रख सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल कर पाएंगे। साथ ही इसका इस्तेमाल अगर आप चाहें तो एक सेल्फी स्टिक के तौर पर भी कर सकते हैं, जो कि आपको एक एडिशनल फीचर इसका देखने को मिल जाता है। यानी कि आपको ये दोनों ही फीचर्स ऐसे देखने को मिल जाते हैं जो कि कहीं ना कहीं यूजफुल रहते हैं एक मोबाइल फोन यूजर के लिए, और मुझे भी पर्सनली काफी इंटरेस्टिंग लगे हैं। तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये गैजेट कैसा लगा है और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और दोस्तों अगर आप वीडियो में दिखाई गई किसी भी गैजेट को खरीदना चाहते हैं या फिर उसकी कीमत जानना चाहते हैं तो उनके Links आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।